दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप YouTube को सबसे कम Data खर्च में कैसे चला सकते हो। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक, आप देख रहे हैं Technical abhiyendra। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आज जिस भी बंदे के पास स्मार्टफोन है वो YouTube ना देखता हो तो ये हो ही नहीं सकता। कोई मूवी देखता है तो कोई सॉन्ग देखता है तो कोई पढ़ाई करता है। तो आज इस वीडियो में हम आपको ऐसी सेटिंग करवाएंगे जिससे आपका नेट एमबी बहुत ही कम यूज होगा YouTube चलाने में। तो सबसे पहले आपको अपना YouTube ऐप ओपन कर लेना है। जब आप इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको राइट साइड में सबसे टॉप पे एक लोगो दिखेगा, आपको इस पे क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिल रहा है सेटिंग का, आपको सेटिंग पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हम आपको दो सेटिंग करवाएंगे। पहली सेटिंग है जो कि सेकंड नंबर पे है डेटा सेविंग की, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको पहला ऑप्शन ऑन कर देना है डेटा सेविंग मोड। इसके बाद में आपको डिफ़ॉल्ट सेटिंग में पहला ऑप्शन ऑन करना है रिड्यूस वीडियो क्वालिटी, और सेकंड ऑप्शन भी ऑन कर दीजिए रिड्यूस डाउनलोड क्वालिटी। इसके बाद में आपको वापस आना है यहाँ से। इसके बाद में आपको थर्ड नंबर ऑप्शन मिलता है ऑटो प्ले का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। ये ऑप्शन आपका ऑन होगा, आप इसे ऑफ कर दीजिए। तो जब आप YouTube पे कोई भी वीडियो प्ले करेंगे उसके बाद में जो ऑटोमेटिक नेक्स्ट वीडियो प्ले हो जाता है तो वो आपका नेक्स्ट वीडियो प्ले नहीं होगा, जिससे आपका जो नेट एमबी है वो कम खर्च होगा। इसके बाद में आपको वापस आना है यहाँ से। अब आपको ऑप्शन मिलता है फोर्थ नंबर पे वीडियो क्वालिटी प्रेफरेंसेस का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको video quality and mobile network में डेटा सेवर ऑप्शन सेलेक्ट रखना है। इसके बाद में वीडियो क्वालिटी ऑन वाईफाई में भी डेटा सेवर ऑन रखना है। फिर आपको यहाँ से वापस आना है। अब हम आपको एक वीडियो प्ले करके दिखाते हैं। दोस्तों ये सेटिंग करने के बाद में आप जब भी कोई वीडियो प्ले करेंगे YouTube पर तो वो 360 पिक्सल में प्ले हो सकता है या फिर उससे नीचे की क्वालिटी जैसे 240 पिक्सल, 144 पिक्सल उनमें प्ले होगा। तो यहाँ पर अभी हम एक वीडियो प्ले करके देखते हैं। तो यहाँ पे जैसे हम ये वीडियो प्ले कर रहे हैं, इसके बाद में इसकी क्वालिटी देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए आपके सामने जो क्वालिटी सेलेक्ट है वो 144 पिक्सल की है। अगर आप इसे बढ़ाकर क्वालिटी देखना चाहते हैं तो आपको एडवांस पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी क्वालिटी में देखना चाहते हैं। दोस्तों अगर आपको YouTube पर कोई वीडियो एचडी में देखना है तो आप मैनुअली क्वालिटी सेलेक्ट करके देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप YouTube पर सबसे कम Data खर्च में वीडियोज देख सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपके मन में इस वीडियो से संबंधित कोई क्वेरी या कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको सबसे कम समय में बेहतर और सटीक जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल Technical abhiyendra को Subscribe कर लें। फिर मिलते हैं एक न्यू टेक वीडियो के साथ। धन्यवाद।